इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं Total Quality Management के बारे में कि Total Quality Management होता क्या है। हिंदी में इसको हम कहते हैं संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन। तो देखिए, इसके नाम से ही पता चल रहा है कि Total Quality Management की एक इस तरह का प्रबंधन, एक इस तरह का मैनेजमेंट जिसमें फोकस किस पे किया जा रहा है, टोटल क्वालिटी, संपूर्ण गुणवत्ता। अगर हम बात करें स्कूल की तो इसमें क्वालिटी की बात करते हैं तो अच्छी टीचिंग हो, अच्छी लर्निंग हो, स्कूल की जो फंक्शनिंग हो वो अच्छी हो, बेहतर हो। तो आज के इस वीडियो में हम इसी TQM पे बात करेंगे, चर्चा करेंगे। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए, वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं और TQM के कंसेप्ट को समझते हैं कि है क्या। It is an approach that focuses on continuous improvement in all aspects of an organization or school, कि एक ऐसा दृष्टिकोण है जो किसी भी संगठन के सभी पहलुओं में निरंतर सुधार पर केंद्रित है। अगर स्कूल की बात करें तो यहाँ पे टीचिंग हो गया, लर्निंग हो गया, अदर एक्टिविटीज़ हो गई, तो इन सभी जो एस्पेक्ट हैं यहाँ पर कॉन्टिन्यूस इंप्रूवमेंट की बात की जा रही है। TQM is often associated with business and industry, की TQM अक्सर व्यापार और उद्योग से जुड़ा होता है, लेकिन इसके जो प्रिंसिपल्स हैं, इसके प्रिंसिपल को एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है वहाँ पे भी इसको लागू किया जा सकता है। अच्छी चीज़ें हैं, ठीक है, अच्छे क्वालिटी की बात करते हैं, क्वालिटी वर्क की बात करते हैं, तो ये सारी चीज़ें तो कहीं पे भी हर जगह इसको इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। अगर स्कूल में भी इसको लागू किया जाए तो स्कूल में भी ओवरऑल, अ, जो क्वालिटी पे फोकस किया जाएगा, अच्छी टीचिंग होगी, अच्छी लर्निंग होगी, अच्छी एक्टिविटीज़ होगी, जिसका फ़ायदा किसको होगा, बच्चों को होगा, सोसाइटी को होगा। तो आ, ये कंसेप्ट ऑफ TQM आपको समझ में आ गया होगा। हम इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं कि इसका स्ट्रक्चर क्या है। School leadership play an important role in implementing TQM की स्कूल लीडरशिप, चाहे हम प्रिंसिपल की बात करें, वाइस प्रिंसिपल की बात करें, स्कूल डायरेक्टर हैं, जो कोऑर्डिनेटर हैं, उन सब की बात करें, तो TQM को इम्प्लीमेंट करने में इनका रोल बहुत अहम है। और इनकी हेल्प के लिए, अ, पेरेंट्स होते हैं, टीचर्स होते हैं, स्टूडेंट होते हैं, सोसाइटी के अदर मेंबर्स होते हैं। तो ये सब मिलकर स्कूल के वेलफेयर के लिए, स्कूल में अच्छी क्वालिटी एजुकेशन के लिए, टीचिंग लर्निंग के लिए सब मिलकर डिसीजन लेते हैं। तो ये इसका स्ट्रक्चर हो गया। Stabilize a systematic process of collecting and analyzing data related to student performance, teacher effectiveness and overall school operation. तो देखिए, स्कूल के बारे में अगर हमें चाहिए कि स्कूल में अच्छी टीचिंग हो, अच्छी लर्निंग हो, तो ये, अ, सबसे पहले ये भी हमें देखना होता है कि प्रॉब्लम किस एरिया में है। तो इसके लिए सबसे अच्छी चीज़ है कि जो भी डाटा है, डाटा को कलेक्ट करना, उसको एनालाइज करना, फिर डिसाइड करना कि कहाँ पर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है।
अब हम अगर इसके फंक्शन की बात करें तो leader should foster a culture of continuous improvement, कि नेताओं में निरंतर सुधार की संस्कृति को बढ़ावा देना चाहिए स्कूल में। High expectation should be set for the staff and pupils, की शिक्षकों और विद्यार्थियों के लिए उच्च उम्मीदें रखनी चाहिए। उच्च उम्मीदें या हाई एक्सपेक्टेशन की अगर हम बात करें तो टीचर से हाई एक्सपेक्टेशन रखना चाहिए कि वो अपना पूरा बेस्ट दें, पूरी कोशिश करें, बच्चों को अच्छे से पढ़ाएँ सिखाएँ। और विद्यार्थियों से हाई एक्सपेक्टेशन मतलब है कि विद्यार्थियों से भी एक्सपेक्टेशन है कि भाई तुम बहुत अच्छा कर सकते हो। तो इससे एक पॉजिटिव जो मोटिवेशन जो होता है ना वो बच्चों में भी आएगा, टीचर्स में भी आएगा और सब अपना काम अच्छे से करेंगे। Must provide necessary resources and support to achieve quality goals, की गुणवत्ता लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक संसाधन और सहायता प्रदान करनी चाहिए। Encourage open communication and collaboration among stakeholders, की जो स्टेक होल्डर्स हैं, ठीक है, जो सोसाइटी के लोग हैं, तो आपस में स्कूल और सोसाइटी में एक अच्छा कम्युनिकेशन होगा, एक खुला संचार होगा, तभी स्कूल की बेहतरी के लिए और अच्छे से सबको साथ लेकर काम किया जा सकता है। कलेक्टिंग फीडबैक रेगुलरली, कि नियमित रूप से फीडबैक एकत्र करना कि स्कूल में जो फंक्शनिंग हो रही है, जो काम हो रहा है, टीचिंग लर्निंग हो रही है, अदर जो वर्क हो रहा है, तो उसका एक रेगुलर फीडबैक लेते रहना चाहिए ताकि पता चलते रहे कि काम ठीक से हो रहा है कि नहीं। To involve the community in setting educational objective, की एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव को सेट करने के लिए स्कूल में डिसीजन मेकिंग जो प्रोसेस है तो उसमें कम्युनिटी के लोगों को भी शामिल करना चाहिए। इम्प्लीमेंटिंग इफेक्टिव टीचिंग मेथड की प्रभावी शिक्षण विधियों को लागू करना ताकि टीचिंग बेहतर हो सके, लर्निंग बेहतर हो सके। To provide professional development opportunity for teachers की शिक्षकों के लिए उनके प्रोफेशनल ग्रोथ के लिए प्रोफेशनल डेवलपमेंट जो अपॉर्चुनिटी है टीचर्स को प्रोवाइड करना। इसके अलावा प्रत्येक विद्यार्थी की विशिष्ट आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए व्यक्तिगत शिक्षण पर ध्यान देना, पर्सनलाइज लर्निंग टीचिंग पर फोकस करना। Identifying areas of improvement, school में अलग-अलग एरियाज को पहचान करना कि कहाँ पे इम्प्रूवमेंट की ज़्यादा ज़रूरत है, फिर उस पर फोकस करना, उसको ठीक करने की कोशिश करना। Adapting educational experience to student need, की शैक्षिक अनुभव में विद्यार्थियों की आवश्यकता के अनुसार क्या करना, बदलाव करना। To provide support service to the student, के विद्यार्थियों को सहायता सेवाएं प्रदान करना। लगे कि बच्चों को यह नीड है, उनको, अ, बच्चे प्रॉब्लम में है, उनको चीज़ें समझ में नहीं आ रही, उनको गाइडेंस काउंसलिंग की जरूरत है, तो उनको इस तरह की सपोर्ट सर्विसेज देना। To create a positive inclusive school culture for the development of the school, कि विद्यालय में एक सकारात्मक समावेशी, समावेशी विद्यालय संस्कृति को बढ़ावा देना, जहाँ पे सब मिलकर सीखें, सब मिलकर काम करें, मिलकर एक्टिविटी करें, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें। To measure student learning outcome and identify areas for improvement, की विद्यार्थियों के अधिगम परिणामों को मापना और सुधार के क्षेत्रों की पहचान करना।
विद्यार्थियों के शैक्षणिक और सामाजिक विकास में सहायता के लिए माता-पिता और समुदाय के साथ एक साझेदारी को बढ़ावा देना, मतलब सोसाइटी को भी साथ लेके चलना। Communicating transparency about school performance की विद्यालय के प्रदर्शन के बारे में एक पारदर्शी रूप से संवाद करना। और इन्वॉल्व एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स की सो बच्चों के पेरेंट्स हैं, अदर जो सोसाइटी के मेंबर्स हैं, इसमें चाहे एरिया रिप्रेजेंटेटिव जैसे एमपी एमएलए ये सब भी आ सकते हैं। तो involve external stakeholders in school improvement की विद्यालय सुधार हेतु बाहरी जो हितधारक हैं उनको शामिल करना। तो इस तरह से हमने जाना, हमने समझा कि TQM क्या है, इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसके फंक्शंस क्या क्या हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।